नमस्कार आप सभी का बहुत बहुत आपका स्वागत है, अभिनंदन है। इलाहाबाद विश्वविद्यालय के जो नौ प्रवेशी छात्र हैं उनके लिए वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से यहाँ के वर्तमान छात्र भी, जो अगर आप नए छात्र आ रहे हैं, इसके साथ साथ जितने भी इलाहाबाद में रहने वाले हैं उनके लिए बहुत यूजफुल वीडियो है, क्योंकि इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आपके रहने की व्यवस्था कहाँ की जाए। आपका एडमिशन हो गया है, आपकी कट ऑफ आ रही है, आपका, आपकी तैयारी कैसे थी, सारी चीज़ों पे मैंने आपको जानकारी दी। और आज ये सफ़र आपका अब इलाहाबाद विश्वविद्यालय में आपका ऑफिशियल दाखिला अगर हो चुका है तब तो आपको बहुत ढेर सारी बधाइयाँ। यदि आप कट ऑफ की लाइन में लगे हुए हैं या आप कॉलेज में दाखिला लिए हैं तो आपको भी बहुत बधाइयाँ, आपका भी दाखिला होगा। कैंपस अगर आपको नहीं मिलता है तो कॉलेज में ही आप एडजस्ट हो जाएंगे। बात हम करते हैं कि हम रहें कहाँ आखिरकार। अब आप धीरे धीरे प्रयागराज आना शुरू कर दीजिए। और इस पर समस्या होती है हमको कि हम एक अनजान शहर में आते हैं, अनजान इंसान रहते हैं, बहुत ज़्यादा हमको पता नहीं रहता। बहुत अलग अलग प्रदेश से छात्र यहाँ पर आते हैं, बहुत यहाँ के भी पूर्वांचल के पश्चिम साइड के बहुत सारे छात्र आते हैं जो इलाहाबाद के विषय में अनजान रहते हैं। अनजान शहर में जब हम रूम ढूंढने आते हैं, जब हम हॉस्टल ढूंढते हैं, तो बच्चे तो लड़के तो ढूंढ लेते हैं, लड़कियों को खास दिक्कतें होती हैं, क्योंकि बहुत सारी लड़कियों की माँ भी आती हैं, उनके पिता भी आते हैं, हो सकता है उनका भाई उनका रूम ढूंढता है। बहुत सारी लड़कियाँ अकेले आती हैं और वो बहुत परेशान होती हैं। और बहुत सारे जो लड़के भी होते हैं वो भी आ, अभी जस्ट ट्वेल्थ के बाद ही घर से बाहर निकले हैं, तो उनको भी बहुत सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। तो बस यही बातें आपसे बतानी है कि इलाहाबाद यूनिवर्सिटी अगर मेन कैंपस की बात करूंगा, फिर इसके बाद एक सीरीज चलेगी कि कॉलेज के आसपास कहाँ अच्छा रूम मिलेगा, कहाँ बेहतर तरीके से आपको सुविधा मिलेगी। इसके साथ साथ मैं आपको अभी जो ये वीडियो है मेन रूप से मेन कैंपस के लिए है, और मेन कैंपस के आसपास जो कॉलेज है वो Jagat Taran degree college main campus के पास ही है। वहाँ पर वहाँ के भी छात्र इसको आराम से देख सकते हैं। ईश्वर शरण भी सलोरी बगल ही है और साथ ही साथ सीएमपी भी बहुत दूर नहीं है। तो या ये वीडियो इंपॉर्टेंट आप सब के लिए है कि हम रूम कहाँ देखें, किस जगह सबसे अच्छा लोकेशन है, कहाँ पे बहुत अच्छा माहौल है, गर्ल्स के लिए कहाँ अच्छा लोकेशन है और कहाँ पे बॉयज़ के लिए सस्ता रूम जो आप जिसका वहन कर सकें, क्योंकि आप सब बहुत मध्यम परिवार से हैं और एक मध्यम परिवार की क्या मजबूरियाँ रहती हैं। हम लोग पाँच हज़ार चार हज़ार रुपया घर से मिलता है, किसी के माँ बाप बहुत किसान होंगे, किसी के माँ बाप रिक्शा रिक्शा चलाते होंगे, तो बहुत पैसा हम लोगों के पास नहीं रहता और बहुत ढेर सारी उम्मीदें लेकर हम अपनी तैयारी को, अपने सपनों की उड़ान को भरने यहाँ पर शुरुआत करते हैं। तो उसका तो सीढ़ी आप लोग चढ़ चुके हैं आप एडमिशन से। बाकी मैं आपसे ये वादा भी करता हूँ कि अगर अब तक मैंने आपका साथ दिया है तो जब तक मुझसे हो पाएगा हर एक स्थिति, हर एक परिस्थिति में मैं आपके साथ खड़ा रहूँगा। ये मेरा कमिटमेंट है, ये मेरा आपसे वादा है। आप कभी भी अपने आप को अकेला महसूस नहीं करेंगे। अब बात करते हैं टॉपिक पे, क्योंकि अभी तक भूमिका बना रहा था और भूमिका बहुत लंबी खासी बनाता हूँ मैं, आप लोग भली भांति जानते हैं। अगर आप मेन कैंपस के छात्र हैं, मेन कैंपस में सारे विद्यार्थियों को छात्रावास नहीं मिलता है, कॉलेज में छात्रावास है ही नहीं, तो मुश्किल से 400-500 बच्चों को मिलेगा। अठारह अठारह हज़ार विद्यार्थी अगर इलाहाबाद में नए आते हैं, दस हज़ार विद्यार्थी।
रूम की बात हम आपसे कर रहे हैं कि अगर आप जो है मेन कैंपस के छात्र हैं, सारे बच्चों को छात्रावास तो मिलता नहीं है और कॉलेज में तो छात्रावास है नहीं, तो एक साथ इतने सारे विद्यार्थी अगर आते हैं तो एक बहुत अच्छी खासी भीड़ प्रयागराज में आती है, तब आपको समस्या होती है रूम और Hostel को ढूंढने में। अगर आप एक लड़के हैं और मेन कैंपस में आपका दाखिला हुआ है, जो आसपास के इलाके हैं वहाँ पे सबसे सस्ता रूम आपको कहाँ मिलेगा, दो तीन लोकेशन मैं आपको बताऊँगा। आप छोटा बघाड़ा देख सकते हैं, ये प्रयाग स्टेशन के ठीक बगल है और आपकी यूनिवर्सिटी भी प्रयाग स्टेशन के ठीक बगल ही है, तो छोटा बघाड़ा में आपको सबसे सस्ता सस्ता रूम मिलेगा। आप रूम के लिए दारागंज देख सकते हैं। दारागंज एक ऐसा लोकेशन है जो जहाँ से आप दस रुपया का ई रिक्शा करके आप आराम से यूनिवर्सिटी पहुँच जाते हैं। हम पैदल वालों की बात करते हैं कि कौन विद्यार्थी पैदल रहकर यूनिवर्सिटी जल्दी पहुँच जाएगा। तो जो इसका लोकेशन है वो है छोटा बघाड़ा, सबसे Best Location फॉर पैदल, है ना। पैदल वालों के लिए छोटा बघाड़ा सबसे बेस्ट है और सबसे सस्ता इलाका है छोटा बघाड़ा। बाढ़ वाढ़ आती है, आपको खाली तो करना पड़ेगा जब पानी वानी आएगा, लेकिन हर जगह बाढ़ नहीं आती है। तो लड़के ध्यान से सुन लें, छोटा बघाड़ा आपके लिए अच्छा है। इसके साथ साथ अब अगर आप रूम लेना चाहते हैं तो आप रूम ले सकते हैं, सलोरी में आप रह सकते हैं। कि सलोरी से अगर आप दस रुपया दे के ई रिक्शा करके यूनिवर्सिटी आएंगे तो सलोरी में आप रह लेंगे, तो सलोरी भी आपके लिए अच्छा लोकेशन है। अल्लाहपुर में भी आप रह सकते हैं, अल्लाहपुर जो लोकेशन है यहाँ पर भी आप रूम ले सकते हैं। और इसके साथ साथ आप उधर साइड चलिए लक्ष्मी चौराहा और कटरा तो सबसे हिट लोकेशन है। अगर आप कटरा में रूम पा जाए, लेकिन वहाँ पे थोड़ा महंगा रूम मिलेगा आपको, चार हज़ार, पैंतालीस सौ, साढ़े तीन हज़ार तक आपको रूम मिलेगा। बाकी बघाड़ा वघाड़ा साइड में अगर आप दो लोग रहते हैं तो पच्चीस सौ, तीन हज़ार तक आपको बहुत अच्छा खासा रूम मिल जाएगा और पैंतीस सौ में तो बहुत बेहतर रूम आपको मिलेगा। अगर आप सिंगल रहना चाहते हैं तब भी आपकी कोई उसमें दिक्कत आपको नहीं होनी चाहिए। लेकिन जो हिट लोकेशन है यूनिवर्सिटी के आसपास, प्रयाग स्टेशन के आसपास आप देख लीजिए, छोटा बघाड़ा में आप देख लीजिए, सलोरी में भी आप रह सकते हैं, लक्ष्मी चौराहे के पास तक अगर आपको रूम मिले, कटरा में अगर आपको रूम मिले, इधर अल्लाहपुर में अगर आपको रूम मिले और उधर हम चले जाते हैं तो बालसन चौराहे के आसपास अगर आपको रूम मिलता है तो आप बेझिझक वहाँ पे रूम ले लीजिए। तो कटरा हिट लोकेशन है, यहाँ पे बहुत अच्छा खासा महंगा रूम आपको मिलता है। बाकी छोटा बघाड़ा में आप देख लीजिए, अल्लाहपुर, दारागंज और सलोरी, ये आपको, और गोविंदपुर में भी आप रह सकते हैं। दस रुपया दीजिए, टेम्पू आएगी आपको सीधे यहाँ पे बैंक रोड आपको छोड़ेगी, तब आप अपनी क्लास करिएगा। राजापुर में भी आप रूम ले सकते हैं, थोड़ा सा इन आउट पड़ जाएगा, लेकिन ये लड़कों के लिए रूम है कि आप कहाँ रूम लीजिए, क्योंकि सबको छात्रावास नहीं मिलेगा, ये बात आप ध्यान में रख लीजिए। इसका जो Cost है वो साढ़े तीन हज़ार, तीन हज़ार, चार हज़ार तक आपको रूम मिल जाएगा। कभी कभी पच्चीस सौ में भी आपकी बात बन जाती है। अगर आप दो लोग रहेंगे तो आपके लिए वो सहन कर, मतलब आप उसको वहन कर सकते हैं। साढ़े बारह सौ, तेरह सौ रुपया अगर आप महंग, बहुत महंगा नहीं है। अगर आपको कोई पार्टनर नहीं मिल रहा है तो एक आध महीने इंतज़ार करिए, आपके सहपाठी बहुत रहेंगे, उस किसी को पार्टनर बना लीजिएगा। साथ के लड़के रहेंगे तो कंपटीशन भी बहुत अच्छा रहेगा और प्रतिस्पर्धा भी अच्छी रहेगी, तो पढ़ाई लिखाई करने में आपका मन भी लगेगा। अब बात हम करते हैं लड़कियों के लिए। लड़कियों के लिए कहाँ रूम अच्छा है। रूम तो इनके लिए थोड़ा सा दिक्कत भी होती है, लेकिन रूम बहुत ज़्यादा लड़कियाँ ढूंढती भी नहीं हैं, क्योंकि सबके माँ बाप सोचते हैं उनकी बिटिया रानी की तरीके से रहे और उनके सपनों को पूरा करे।
और आप बिटिया रानी भी हैं तो उनके सपनों के साथ आप न्याय ही करिएगा, अन्याय मत करिएगा, वरना बहुत हाई लगेगी माँ बाप की। और एक आपके ऊपर बहुत सारी उम्मीदें भी रहती हैं, क्योंकि जो लड़कियां रहती हैं उनके लिए घर परिवार से बाहर निकलना बहुत मुश्किल होता है। आपके ऊपर बहुत सारी उंगली भी उठती है, लेकिन ये आप बहुत भाग्यशाली हैं कि आप उन माँ बाप की संतान हैं जो अपनी बेटियों को बहुत आगे बढ़ाना चाहते हैं आज के समाज में। तो उनके सपनों को पूरा करने के लिए आप प्रयागराज आ रही हैं। जो भी अभिभावक हैं इस वीडियो को बहुत ध्यान से देखिएगा कि गर्ल्स के लिए जो Hostel है तो वो कहाँ आपके लिए Hostel, Pg और रूम, तीन ऑप्शन है उनके पास। Hostel में जो प्राइवेट Hostel ये आपको मिलेगा, बहुत कम लोगों को यूनिवर्सिटी का Hostel मिलेगा। तो पहले तो प्राइवेट में आके आप शिफ्ट हुई। तो प्राइवेट Hostel का जो Cost है वो सात हज़ार, साढ़े सात हज़ार, कभी कभी साढ़े छः हज़ार भी आपको रहना खाना सब कुछ इतने मिलेगा। साढ़े छः हज़ार, सात हज़ार, साढ़े सात हज़ार, इसके ऊपर आप जाएंगे, जितना ऊपर जाएंगे उतना वीआईपी आप मिलेगा। डबल बेड का ही लगता है, अगर आप एक कमरे में दो बेड दो बेड रहेगा तो सिंगल जो लड़की रहेगी उसका कम से कम इतना पैसा लगता है, साढ़े सात हज़ार, आठ हज़ार, साढ़े छः हज़ार, सात हज़ार, इसमें खाना पीना नाश्ता सब रहता है। अगर आप सिंगल रहना चाहेंगे तो इसकी Cost दस हज़ार के ऊपर। वैसे सिंगल रहने से कोई मतलब थोड़ी है, आप सिंगल बेड लीजिए, आप जो है आप एक कमरे में दो बेड रहेगा आप उसमें रहिए। Pg की बात करते हैं तो जो Pg है गर्ल्स का ये खाली है, आसपास बहुत इलाके हैं जहाँ पे लड़कियों के लिए ही वो फेमस इलाके हैं, वहाँ पे बहुत सिक्योरिटी है, बहुत सेफ्टी भी है और वहाँ पे आप बहुत कंफर्टेबल भी महसूस करेंगे, आपको भटकना नहीं पड़ेगा। तो जो गर्ल्स के लिए Pg है उसकी भी Cost जो है पैंतीस सौ, तीन हज़ार, ये सारी, ये इससे ज़्यादा नहीं, पैंतीस सौ से ज़्यादा नहीं है। सिंगल बेड का थर्टी फाइव हंड्रेड से ज़्यादा Pg का Cost नहीं है, तो पैंतीस सौ में आपको सिंगल बेड का Pg मिल जाएगा। तो इसके लिए लोकेशन जो बेस्ट है, Hostel और Pg के लिए जो लोकेशन है मैं आपको बता रहा हूँ। अगर आप एक लड़की हैं तो सबसे अच्छा लोकेशन आपको एलनगंज रहेगा। एलनगंज जो है बहुत Best Location है क्योंकि यूनिवर्सिटी से ठीक एकदम पास है। दूसरा Best Location आपके लिए रहेगा कटरा में। कटरा तो बहुत चहल पहल का इलाका है, लेकिन अगर आपको कटरा में Pg मिल जाता तो ये भी आपके लिए बहुत बेहतर ऑप्शन है। तीसरा आपके लिए Best Location लक्ष्मी चौराहे के पास, यानी कि आप पूरा यूनिवर्सिटी के आसपास साइंस फैकल्टी से लेकर के नेतराम चौराहे से लेकर के लक्ष्मी चौराहे से कारपेंट्री चौराहे तक, ये लोकेशन बता रहा हूँ, आप प्रयागराज आइएगा पूछ लीजिएगा किसी से। लक्ष्मी चौराहा, कारपेंट्री चौराहे के आसपास अगर आपको रूम मिल जाता है तो बहुत बेहतर है। बैंक रोड के पास भी बहुत Pg है, वहाँ पर भी आप Hostel और Pg है, वहाँ पर भी आप रह सकती हैं। इसके साथ साथ लल्ला चुंगी, जहाँ वुमेंस Hostel है उसके सामने एक प्लेस है लल्ला चुंगी, बहुत फेमस प्लेस है, वहाँ पर भी आपको Hostel और Pg लड़कियों के लिए मिल जाएगा। प्रयाग स्टेशन जब आप देखेंगे तो प्रयाग स्टेशन के ठीक बगल है लल्ला चुंगी, तो वहाँ आपको Hostel और Pg मिल जाएगा। इसके साथ साथ अगर आप उधर भागेंगी तो मनमोहन चौराहे पर भी आप Hostel और Pg ले सकती हैं, पनीर चौराहे पे आप ले सकती हैं, आनंद भवन के ठीक सामने भी बहुत सारे Pg और Hostel से आप वहाँ पर भी ले सकती हैं। इसके पीछे आप जाएंगी तो आ, आ, दारा, आ, इसके पीछे अगर आप जाएंगे तो मोतीलाल नेहरू जो आनंद भवन है उसके पीछे का जो लोकेशन है टैगोर टाउन, आप वहाँ पर भी अपने Hostel और Pg को ले सकती हैं। बाकी सबसे बेस्ट प्लेस है एलनगंज। एलनगंज में आप जाइए, वहाँ पे बहुत सारे नए Hostel और Pg बने हुए हैं, आप वहाँ पे शिफ्ट हो जाइए। कटरा, एलनगंज, मनमोहन चौराहा और इसके साथ साथ लक्ष्मी चौराहा, कारपेंट्री चौराहा, यहाँ सब पे आपको अच्छे Pg और Hostel मिल जाएंगे फॉर गर्ल्स। जिसको रूम लेना है या जो लड़कियाँ इतना पैसा ना वहन कर पाएँ, तो अगर रूम आप ढूंढना चाहती हैं तो आपको रूम छोटा बघाड़ा में भी लड़कियों के लिए मिल जाएगा। थोड़ा सा आपको बहुत मशक्क़त करनी पड़ेगी। बाकी रूम के लिए अच्छा लोकेशन छोटा बघाड़ा है, वहाँ पे ज़्यादा Pg Hostel नहीं है, वहाँ पे ज़्यादातर आपको रूम ही मिलता है। दारागंज में भी लड़कियों के लिए रूम मिलता है, साथ ही साथ अल्लाहपुर में भी आप रह सकती हैं, सलोरी में भी आप रह सकती हैं रूम लेकर, गोविंदपुर में भी आपको रूम मिल जाएगा। तो ये सारी चीज़ें हैं जहाँ पे आपको रूम, जो मध्यम परिवार से हैं वो थोड़ा रूम देखेंगे, जिनके पास थोड़ा पैसा वैसा है वो Hostel में रहना बेहतर समझेंगे। ये लोकेशन है फॉर गर्ल्स के लिए। तो ये बातें आपसे बतानी थी। अगर आप मेन कैंपस की छात्र हैं, अगर आप जो है कॉलेज की भी हैं, तो यहाँ पे आपको रहने में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। तो लड़कियों के लिए जो Best Location है वो एलनगंज, कटरा, लक्ष्मी चौराहा, पनीर चौराहा और कारपेंट्री चौराहा, मनमोहन चौराहा और इधर जॉर्ज टाउन, इधर टैगोर टाउन, इधर आप सलोरी में भी Pg आप ले सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। गोविंदपुर में भी आप ले, लेकिन जो एकदम करीब है वो करीब कौन सा इलाका है? एलनगंज, कटरा, लक्ष्मी, मनमोहन और पनीर चौराहा, आनंद भवन के ठीक सामने। ये सारे बहुत हिट लोकेशन है फॉर गर्ल्स। इतना शायद आपके लिए पर्याप्त होगा आज के लिए, और आगे भी लगातार जुड़ते रहिए और अब जल्दी से जल्दी आके इसको आप यहाँ पे शिफ्ट होइए। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार।